हैंगओवर एक ऐसी कंडीशन जब दिमाग की बैंड बज जाती है और मजे के लिए किया गया नशा सजा में कन्वर्ट हो जाता है, जिसे कि सीवियर इफेक्ट और after effect caused by alcohol ऐसा कहा गया है इसकी डेफिनेशन में। हैंगओवर में ये होता है कि सिर दर्द होना, जी मचलाना, मुंह सूखने लग जाना, हाथ पैर में कंपन आना, ढीलापन लगना, ऐसी कई सारे तकलीफें शुरू हो जाती हैं। तो उस समय पे आयुर्वेद आपका मददगार साबित हो सकता है। तो ऐसे कंडीशन पे आपके लिए हम आयुर्वेद का एक ऐसा कॉम्बिनेशन लेके आए हैं जो कि आपके लिए बहुत ही मददगार साबित हो सकता है। और हैंगओवर से बचने के लिए बहुत सारे लोग नींबू पानी, डिस्प्रिन की गोली, ये बहुत सारी चीज़ें खाते हैं। तो हम आपको आयुर्वेद का एक ऐसा नुस्खा बताते हैं जो हैंगओवर से होने वाले सभी कॉम्प्लिकेशन को टेक ओवर कर देगा। जानेंगे इस वीडियो में। अब जैसा कि हम सभी जानते हैं, आजकल की generation चार बोतल वोडका है और जब लोगों को पार्टी ऑल नाइट या फिर नशे से चढ़ गई, ये सारी चीज़ें दिन भर वो गाने में सुनते हैं, तो रात में जाकर बहुत सारे लोग पार्टी करते हैं। या फिर आज के ज़माने में दारू पीना एक कूल माना जाता है, मतलब अगर आप दारू नहीं पीते तो आप कूल नहीं हो। और कूल और ड्यूड बनने के चक्कर में बहुत सारे लोग अल्कोहल या फिर दारू को पीते हैं और यही दारू बाद में हैंगओवर जब करती है तो ये मजा सजा बन जाता है। अब होता क्या है या हैंगओवर हमारे शरीर में क्यों होता है, तो जैसे कि हम सभी जानते हैं कि दारू के अंदर C two H five O H अर्थात इथाइल अल्कोहल है। ये इथाइल अल्कोहल क्या करता है कि ये डायूरेटिक है नेचर में, अर्थात दारू पीने से बहुत ज़्यादा हमारे शरीर में यूरिन या पेशाब निकलता है। उस पेशाब के निकलने के कारण बॉडी में डिहाइड्रेशन जैसी कंडीशन पैदा हो जाती है, जिससे कि मुंह सूखना, टैकीकार्डिया, हार्ट बीट बढ़ जाना, ट्रीमर्स आना, ये सभी होते हैं। आयुर्वेद के शब्दों में कहें तो दारू पीने से आपके शरीर में पित्त या फिर गर्मी बहुत तेजी से बढ़ती है और इसी पित्त और गर्मी के कारण आपको हैंगओवर, सिर दर्द, ऐसे कई सारे कॉम्प्लिकेशन देखने मिलते हैं। इस पित्त को कंट्रोल करने के लिए और नशे के सभी साइड इफेक्ट से बचने के लिए आयुर्वेद में एक विशेष कॉम्बिनेशन की बात की गई है, जिसका नाम है खजूरादि मंथ। अर्थात खजूर के साथ कुछ ऐसी औषधियां अगर आप पानी के साथ मिलाकर पिए तो अल्कोहल या किसी भी प्रकार का नशा करने के कारण अगर आपको तकलीफें हो रही हैं या उसके टॉक्सिन से आपको कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हो रही है तो वो सॉल्व होती है या दूर होती है। तो चलिए जानते हैं वो कॉम्बिनेशन आप अपने घर पे कैसे बना सकते हैं। उसके लिए आपको खजूर, मुनक्का, मुनक्का अर्थात जिसे अंगूर को लोग सुखा लेते हैं वो वाला काला जो मुनक्का होता है वो खजूर, मुनक्का इमली, पकी हुई इमली आपको लेनी है। कोकम एक खट्टा सा प्रोडक्ट है जो कि महाराष्ट्र साइड में ज़्यादा मिलता है, महाराष्ट्र गोवा में कोकम लेना है। अनारदाना, खट्टा जो अनार आता है वो ले लेना है। फालसा, फालसा नॉर्थ इंडिया साइड में ज़्यादा होता है वहाँ पे, और आंवला। ये टोटल सात चीज़ें आपको ले लेनी है। कितनी? 12-12 ग्राम, मतलब मुनक्का भी 12 ग्राम होना चाहिए, आंवला भी 12 ग्राम, इमली भी 12 ग्राम, तो बाकी सभी चीज़ें जो हैं वो 12-12 ग्राम ले लीजिए। इन सारी चीज़ों को 200 ml पानी में भिगोकर रख दीजिए। कब? 2 से 3 घंटे पहले। समझो कि आप अल्कोहल पीने जा रहे हैं या नशा करने जा रहे हैं तो 3-4 घंटे पहले इस चीज़ को घर पर भिगोकर रख दीजिए। अगर इसमें से कोई चीज़ ना मिले तो भी चलेगा, बाकी चीज़ों को भी आप पानी में भिगोकर रख दो। और जब इसे पीना हो तो इसे हाथ से मसल लेना है, क्रश कर लेना है और इसमें 50 ग्राम जो मिश्री होती है, खड़ी साकर जो आती है, उसे मिला के देना है। ये जूस आपका बनके रेडी हो जाएगा। इसे छान कर बाकी मटेरियल चाहिए तो निकाल सकते हैं। और ये जो प्रिपरेशन तैयार हुआ है इसे पीना है। कब पीना है? जब भी आपको हैंगओवर हो या दारू या कोई भी नशा करने के कारण आपको सिर में दर्द हो रहा हो, ट्रिमर्स आ रहे हो, हार्ट बीट बढ़ गई हो, इन सारी चीज़ों में, या फिर अगर किसी ने नशा किया है और उसका नशा उतारना है तो नशे के बाद ये जो कॉम्बिनेशन बोला है इसे पानी में आप मिलाकर अगर बनाकर पीने दे दे तो ये नशा छुड़ाने की एक बहुत अच्छी दवा भी है। ये नशे के इफेक्ट को कम करती है, साथ ही साथ जो कि दारू पीने के कारण शरीर में पित्त बढ़ी हुई है, गर्मी बढ़ी हुई है और उसके कारण जो डिहाइड्रेशन हुआ है उस डिहाइड्रेशन को भी ये कवर करती है। दारू पीने के कारण जो कि लीवर में सबसे ज़्यादा इफेक्ट होता है तो ये जो कॉम्बिनेशन है लीवर को प्रोटेक्ट करेगा। बहुत से लोगों को दारू पीने के कारण कॉन्स्टिपेशन हो जाता है, पेट साफ ना होने की समस्याएं या स्टमक अपसेट होता है, वॉमिटिंग होती है, उन सभी में भी ये बहुत यूजफुल है। ये एक एंटीऑक्सीडेंट है और ये आपको गैस्ट्राइटिस या फिर बर्निंग इन सब से भी बचाएगा। तो आज के ज़माने में अगर किसी को भी हैंगओवर की समस्या है या आपके आसपास कोई नशा करता है, वो किसी भी प्रकार का नशा हो, दारू, तंबाकू, सिगरेट, बीड़ी, सुट्टा, भांग, किसी भी तरह का अगर नशा उतारना हो तो ये कॉम्बिनेशन सबसे कमाल की चीज है। तो इसका प्रयोग जरूर कीजिए। ये आयुर्वेद का एकदम सस्ता और आसानी से उपलब्ध नुस्खा है। यह जानकारी अच्छी लगे तो दूसरों के साथ शेयर जरूर कीजिए, खास करके ऐसे लोग जिन्हें नशे से ज्यादा चढ़ जाती है। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें और हाँ, अगर हैंगओवर हो तो आयुर्वेद का ये कॉम्बिनेशन जरूर पीजिए। धन्यवाद।